कि हमने लाज्ट लेक्टर में इलेक्ट्रोलाइसीस किया था एक इलेक्ट्रोलाइट में से हमने इलेक्टिसिटी पास करी थी हुआ अपने आइंस में रिसोसीट हुआ था और जो अपोजिट आइंस हैं जैसे electrolyte है उसमें positive iron भी होते हैं और negative iron भी होते हैं तो वो दोनो respective electrode की तरफ move करेंगे पलस वाला cathode की तरफ move करेगा और minus वाला anode की तरफ move करेगा और वहाँ पर क्या हो जाती है उनकी oxidation और reduction ठेक है कैथोड पर reduction होएगी और anode पर क्या होगी oxidation मालनो sodium chloride है आपका na positive कैथोड पर जाएगा gain of electron होगा और किस में convert हो जाएगा यह sodium तो यह sodium का एक atom क्या होगा कैथोड पर deposit हो जाएगा इसी तरह से और atom से भी कैथोड पर deposit हो जाएगा ठीक है और anode पर chlorine gas निकलेगी यदि आप NaCl की electrolysis करते हैं यह हमने पहले वाले lecture में किया था अब कितनी amount evolved हुई gas की या फिर कितना substance deposit हुआ electrode पर वो सबसे पहले किस ने बताया तो फेराडे ने क्या कहा कि the amount of any substance deposited or liberated at an electrode is directly proportional to quantity of electricity passed through the electrode light कि जो mass deposit हुआ है substance का वो depend करेगा कि आपने कितनी देर के लिए इस solution में से electricity pass की है सीधी सी बात है जादा देर के लिए electricity pass करोगे तो cathode और anode पे जादा देर तक चार्ज रहेगा negative और positive और अकर जादा देर तक negative और positive चार्ज रहेगा तो उतनी देर तक जो ions है वो electrode की तरफ move करेंगे क्योंकि ions electrode की तरफ तब तक move करेंगे जब तक ये charge रहेगा बैटरी हटा दो चार्ज खतम चार्ज खतम हो जाएगा तो जो प्रोसेस है वो stop हो जाएगी oxidation और reduction वाली और आपका product नहीं बनेगा सीधी सी बात है ज़्यादा electricity ज़्यादा mass अब देखिए हम इसको mathematical करते हैं जरा तो let double ground और substance यह हमारा deposit हुआ रहा है किसी भी electrode पे ठीक है और क्यों है कुलम्स ओफ electricity कुलम्स ओफ electricity मतब solution मैंसे कितना कुलम्स कितना चार्ज क्या हुआ है transfer हुआ है तो w it is directly proportional to क्यों होगा सीधी सी बात है ज़्यादा amount of electricity पास हो रही है तो ज़्यादा substance deposit होगा तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं w it is directly proportional to क्यों होगा आपको यह बात पता है जब भी हम proportionality को हटाते हैं तो उसकी जगे क्या लगा देते हैं एक constant तो यहाँ पर एक special constant है जो की है z तो यह आगया आपका w is equal to z into q what is z? z है आपका electrochemical equivalent अब इसकी definition भी करेंगे हम electrochemical equivalent jet ठीक है आल्सो हमें यह बात और पता हूँ नीची जो current होता है current आई it is equal to charge transferring per unit time i is equal to क्या होता है q by t इसको आप यह उपरवाल equation में रखें तो यहाँ से हम q is equal to क्या लिख सकते है i t लिख सकते हैं इस equation से q is equal to i t लिख सकते हैं इसको उपरवाल equation में रखें तो यह आ जाएगा आपका w is equal to z into i into t तो यह आपने formula याद रखना है w is equal to z into i into t z आपका electrochemical equivalent है हर electrolyte के लिए अलग अलग होगी इसकी value i आपका current है और t के आपका time कितने time के लिए आपने electrolyte में से electricity pass की है और जो आपने time लेना है वो हमेशा ही second में लेना है तो देखिए हमने यहाँ पर क्या किया भी जो formula है वो हमारा ही आया w is equal to z into i into t अब हम definition लिखेंगे z की electrochemical equivalent की एक number किया जाती है definition तो इसमें देखिए यदी i जो current solution में से pass किया जा रहा है यदी वो में कितना लूँ एक ampere और t is equal to कितना लूँ वन है सेकिंड लूँ ठीक है इन दोनों values को इसमें पूट करो तो यह क्या जाएगा w is equal to z into one into one तो w is equal to किसके बार आप आप आगया देखो z डबलू क्या है it is the mass deposited और liberated gas है तो liberated अगर solid है तो deposited on the electrode ठीक है और z क्या आपका electrochemical equivalent दोनों बराबर होंगे कब बराबर होंगे दोनों जब हम एक ampere current electrolyte में से pass करें कितनी देर के लिए एक second के लिए तो जो mass deposited है किसी भी electrode पर वो equal होगा किसके उसके electrochemical equivalent के ठीक है वह यह definition आ गई आपकी कि the electrochemical equivalent of a substance may be defined as the mass of the substance deposited और liberated और लिख लेना when a current of one ampere is passed through the solution for one second यह था आपका faraday का first लो अब बात करते हैं faraday की second law की तो faraday का second law क्या कहता है देखिए पहले diagram समझे लें आप दो solution है इसमें दिखाए दे रहें आपको AGNO3 और CUSO4 दोनों एक ही battery से जोड रखे हैं एक ही battery से जोड रखे हैं दोनों ठीक है अगर दोनों एक ही battery से जोड रखे हैं तो इसका मतर्द दोनों में से जो amount of electricity होगी वो होगी same दोनों के electrodes पे mass deposit होगा तो किस पर जादा होगा किस पर कम होगा ये बात किस ने बताई फेराडे के second law तो फेराडे के second law ने क्या कहा कि यदि हम same amount of electricity if same amount of electricity is part through the solution of different electrolyte connected in series the weight of the substance deposited at their electrodes is directly proportional to their equivalent weight अगर आपके substance का equivalent weight जादा है तो substance जादा deposit होगा और अगर कम है तो कम deposited होगा ठीक है जैसे ये silver और copper sulfate है तो silver nitrate silver nitrate में कौन से आइन है az positive ठीक है तो आइन का हम equivalent mass कैसा निकालते हैं उसका जो भी आपका आइन है उसका mass उसका atomic mass upon charge कितना charge है कैटाइन पर देखिए silver पर कितना charge है पलस बन और जो silver का mass होता है वो होता है आपका 108 ग्राम 108 बटे एक ठीक है 808 बटे एक तो कितना आया आए आपका 108 ग्राम लिए ठीक है तो silver का जो equivalent weight होता है वो होता है 108 यह आपने ध्यान रखना है अगर आप मैं copper की बात करूं copper sulfate में कौन से आयन है आपके co2 positive इसका equivalent mass निकालो copper का atomic mass कितना है 63 upon कितना charge है इस पे पलस 2 तो 63 upon 2 यह कितना जाएगा आपका लगभग 31 के आस पास आ जाएगा ठीक है तो हमने अभी copper का equivalent mass कितना निकाला कितना निकाला 31 के आस पास ठीक है 31.5 और silver का equivalent mass कितना निकाला हमने यह निकाला हमने 108 तो यदि कि इन दोनों solutions में से मैं electricity पास करूँगा तो silver का ज़्यादा mass deposit होगा और copper का कम mass deposit होगा क्योंकि silver का equivalent mass है जो equivalent weight है वो ज्यादा है और copper का equivalent weight कम है चलिए परडला को कुछ आगे बढ़ाते हैं मेरे पास एक electrolyte है sodium chloride एक्वस है ठीक है इसमें कौन-कौन से आयन प्रेजेंट है sodium और chloride आयन तो जब electricity पास की जाएगी तो sodium आयन मूव करेंगे किस की तरफ cathode की तरफ यह बात आपको पता है वहाँ पर क्या होगी reduction gain of electron और वो sodium atom के रूप में क्या हो जाएगा electrode पर deposit हो जाएगा cathode पर अब आप देखिए एक atom जब deposit हुआ sodium का तो कितना charge transfer हुआ एक electron transfer हुआ और एक electron पर कितना charge होता है 1.6 into 10 raise to power minus 19 कुलाम आप मान लो मुझे sodium करना है 1 mole deposit 1 mole का क्या मतलब हुआ कितने atoms आप सभी को पता है 6.022 into 10 raise to power 23 atoms एक mole हुआ ठीक है 1 atom के deposit होने में तो कितना charge चाहिए थम्ठ हो 1.6 into 10 raise to power minus 19 कुलाम और अगर मैं बात करूँ एक mole मुझे deposit करना है मतलब इतने atoms मुझे deposit करने है किस पर मेरे electrodes पर तब कितना charge transfer होगा देखो इन दोनों को multiply कर दो 1.6 into 10 raise to power minus 19 into 6.022 into 10 raise to power 23 जदे आप इनको multiply करोगे तो ये value आएगी 96487 कुलाम और इनको हम nearly equal to लिखते है वो 96500 कुलाम और इसको बोलते हैं हम 1 faraday ये जो quantity है 96500 कुलाम इसको बोलेंगे हम क्या बोलेंगे इसको 1 faraday यदि इतना charge transfer हो रहा है आपका electrolyte में से तो वो क्या होगा आपका 1 faraday इसका मतबी है कि अगर मैं 1 faraday electricity पास करूं सॉल्यूशन में से तो sody मेरा कितना deposit होगा 1 mole चलिए एक उधारन और लेते हैं जैसे आपका copper है Cu, Cu two positive copper sulphate में यह ions है cathode पे reduction होएगी plus two electrons तो किसमें convert होगा हो copper में और वो deposit हो जाएगा आपके electrode पर देखें एक atom copper का एक atom जब हमें deposit करना है तो कितना charge transfer हो रहा है बताइए two into two electron है न तो 1.6 into 10 raise to power minus 19 coulomb इतना charge transfer हो रहा है ठीक है अब यदि मुझे copper deposit करना है one mole, one mole का मतलब 6.022 into 10 raise to power 23 इतने atom deposit करने तब कितना charge transfer होगा देखो एक atom में तो इतना charge transfer हो रहा है two into one point six into 10 raise to power minus 19 और one mole के लिए कितना होगा इससे multiply हो जाएगा तो two into one point six into 10 raise to power minus 19 into six point zero two two into 10 raise to power 23 और ये quantity अभी हमने पिछे करी थी जिसकी value कितनी आ रही थी nine six five zero zero coulomb हमने इसको क्या कहा था one faraday कहा था कहा ने कहा था ठीक है तो यहां पर कितना जाएगा ये two into इसको मैं one faraday लिख रहा हूँ तो t into f two f two f faraday तो अगर copper का एक mole आपको deposit करना है तो कितना faraday चाहिए आपको दो faraday ये अपने ध्यान रखने बात ठीक है अगर मैं aluminium की बात करूं aluminium में क्या होगा सेम उसी तरह से बिल्कुल aluminium की reduction कैसे होगा aluminium में कौन से आइन होते हैं आपके al three positive बनाता है aluminium के salts ठीक है एक atom अगर deposit होगा इसका electrode पे तो कितने electron चाहिए तीन ठीक है तो ये क्या बन जाएगा आपका al तो एक atom के deposit होने में कितना charge चाहिए तीन गुना गुना एक point 6 गुना 10 की power minus 19 फुलाब कितना चाहिए charge ठीक है और यदि मुझे इसको कितना deposit करना है एक mole deposit करना है तो ये किससे multiply हो जाएगा इसी तरह से 1.6 into 10 raise to power minus 19 वन mole deposit करना है ये जो है ये तो है जब एक atom deposit करना है तब charge transfer और जब 1 mole करना तो multiply हो जाएगा है 6.022 into 10 raise to power 23 से तो ये देखे ये टरम उसी तरह से ये क्या होगी आपकी फेराडे तो कितना फेराडे यूज़ हुआ इसमें 3 फेराडे यदि आपको aluminium का 1 mole deposit करना है तो आपको कितनी electricity चाहिए 3 फेराडे aluminium का 1 mole कितने के बराबर होता है 27 के mole किसके बराबर होता है atomic mass के बराबर तो aluminium 27 ग्राम तो 3 F अगर मैं 3 फेराडे अगर मैं इसको खोल के लिख हूँ इस बात को तो 3 फेराडे का क्या मतलब हुआ 3 गुना 96 500 कुलाम एक फेराडे में इतने कुलाम होते है 96 500 तो कितना फेराडे हुआ आपका 3 फेराडे चाहिए ना तो कितना कुलाम बनेगा aluminium का एक मोल्टिपोजिट होने में 3 गुना 9 6 5 00 कुलाम इन दोनों को मल्टिप्लाई कर दो तो वो आ जाएगा आपका कितना 4 चाहिए ठीक है सोडियम का कितना होता है 23 सोडियम में एक electron involved था तो उसमें चाहिए था आपको सोडियम का एक मोल्टिपोजिट होने में 1 फेराडे 1 फेराडे का मतलब 96 500 कुलाम अगर मैं इसको जनरलाईज करूं कि मेरे पास एक आयन है जिस पे जो चार्ज है एन पोजटिव ठीक है और एन इलेक्टोन involved हो रहे हैं एन इलेक्टोन क्या हो रहे हैं involved हो रहे हैं reduction में ठीक है यह बन गया आपका M metal बन गया ठीक है metal का एक atom कोई भी substance हो सकता है एक atom deposit हो गया electrode पे ठीक है sodium में एक electron involved हो रहा था 1 फेराडे चाहिए था deposition के लिए 1 mole of substance के लिए copper में 2 electron involved हो रहे था 2 फेराडे चाहिए था ठीक है और यदि किसी iron की reduction में N electron involved हो रहे हैं तो उस substance के एक mole के deposition के लिए हमें कितनी electricity चाहिए NF NF का मतलब N फेराडे ओके